दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग नोवेल को, जिसका नाम है Frankenstein. इस नोवेल को लिखा था late romantic poetess Mary Shelley ने। मैरी शेले वाइफ थी late romantic poet PB Shelley की। और दोस्तों, ये जो फिक्शन है एक गॉथिक फिक्शन है, इसको साइंस के बच्चे भी पढ़ते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है। शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
ये नोवेल कैसे लिखी गई इसके पीछे भी एक मज़ेदार किस्सा है, जैसे इस नोवेल की शुरुआत में बताया गया है। दरअसल हुआ क्या था, इस नोवेल की राइटर मैरी शेले वो 1816 में अपने हस्बैंड पीबी शेले और लॉर्ड बायरन के साथ में स्विट्जरलैंड के जिनेवा में थी। तो एक शाम बरसात हो रही थी, तो इन राइटर्स में लग गई शर्त कि भाई सबसे अच्छी गोस्ट स्टोरी मतलब भूतिया कहानी कौन लिख सकता है। तब जाके मैरी शेले ने Frankenstein को लिखा। ये एकमात्र उनमें से नोवेल थी जो पूरी हुई थी और ये वर्ल्ड की फेमस नोवेल बन गई। सिर्फ लिटरेचर के बंदे नहीं बल्कि बहुत सारे लोग इसको पढ़ना पसंद करते हैं क्योंकि स्टोरी ही कुछ ऐसी है। तो शुरू करते हैं इस नोवेल की कहानी। शुरू होती है चार लेटर्स से, यानी कि खत। इस नोवेल का एक कैरेक्टर है रॉबर्ट वॉल्टन नाम का, जो अपनी बहन मार्गरेट को एक लेटर लिखता है। सबसे पहला लेटर उसने लिखा दिसंबर 11 को सेंट पीटर्सबर्ग रशिया से। एटीन सेंचुरी चल रही है ये। वॉल्टन नॉर्थ की तरफ जा रहा है, रॉबर्ट वॉल्टन नॉर्थ नॉर्थ की तरफ जा रहा है जर्नी पर, नॉर्थ पोल की तरफ। वो कहता है नॉर्थ पोल जैसी खूबसूरती दुनिया में कहीं भी नहीं है। नॉर्थ पोल में जाने के दो मकसद हैं इसके। सबसे पहला तो वहां की कंट्रीज देखना चाहता है और दूसरा ये जानना चाहता है कि नॉर्थ पोल में ये मैग्नेटिज्म कहां से आया। तो इस फर्स्ट लेटर में अपनी बहन से बोलता है कि कभी मैंने बहुत फेमस पोएट बनने की कोशिश की थी लेकिन बन नहीं सका, लेकिन बचपन का सपना जो नॉर्थ पोल की तरफ जाना था वो दिल में ही रहा। मैं चाहता तो अपनी ज़िंदगी में अच्छा पैसा कमाकर आराम की ज़िंदगी जी सकता था, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया क्योंकि मेरी ज़िंदगी का कुछ पर्पस है जिसे मैंने पूरा करना है। इसलिए इस वॉल्टन ने एक शिप किराए पर लिया और कुछ लोगों को अपने साथ में लिया, क्रू मेंबर्स जिसको बोल सकते हैं, और रशिया से रवाना हो गया, ये सोचकर कि क्या वो अब कभी लौट कर आएगा भी या नहीं। अब ये दूसरा लेटर लिखता है 28 मार्च को। पहला दिसंबर में लिखा था, फिर 28 मार्च को लिखा रशिया से। वो बोलता है कि मैं बहुत ही अकेला सा हो गया हूँ, मेरे माँ बाप ने मुझे ऐसे पाला है, इतना सेफली पाला है कि मैं इतना सेंसिटिव हो गया हूँ कि समुद्र की ब्रुटैलिटी मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रही। अब तक मैंने समुद्र की खूबसूरती देखी थी, डेंजर्स का मुझे पता नहीं था। अब मुझे याद आती है एस टी कॉलरिज की लिखी poem Rime of the Ancient Mariner, जिसमें उन्होंने सिर्फ समुद्र की खूबसूरती नहीं ब्रुटैलिटी भी दिखाई थी। फिर ये तीसरा लेटर लिखता है जुलाई में, सात जुलाई को, कि मौसम अब कुछ कुछ साफ हुआ है और ये नेचर का डिस्क्रिप्शन देता है जैसे समुद्र की बर्फ। फिर ये फोर्थ लेटर लिखता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। वो लिखता है फोर्थ लेटर में कि हमारे जत्थे ने, यानी हमारे ग्रुप ने, एक राक्षस जैसे बड़े आदमी को भागते हुए देखा, उसके पैरों के निशान देखे।
और अगली सुबह हम लोगों ने एक नॉर्मल आदमी को भी देखा। देखने में तो वो यूरोपियन ही लग रहा था, बुरी हालत में बर्फ में पड़ा था। हमारा शिप उसके करीब पहुंचा, हमने उस आदमी को रेस्क्यू किया और कुछ दिन गुजर गए, उसको होश नहीं आया। फिर और कुछ दिन गुजरे, वो आदमी ठीक होने लगा, धीरे धीरे उसमें जान आने लगी। जैसे जैसे उस आदमी का शरीर रिकवर हो रहा था, मैं उस आदमी के करीब जाता रहा। वो मेरा भाई जैसा हो गया, मैं उसको भाई मानने लगा। उस आदमी ने मुझसे पूछा कि मैं यहाँ कैसे आया इतनी ठंडी जगह पर। तो मैं बोला कि मुझे दुनिया के बारे में जानने का, नॉलेज लेने का, नॉलेज इकट्ठी करने का बहुत शौक है। वो कह सकते हो कि मैं नॉलेज की तलाश में आया हूँ, बड़ा शौक है मुझे नॉलेज इकट्ठी करने का। मुझे लगा जैसे मेरी ये बात उसको अच्छी नहीं लगी। वो बोला कि इस नॉलेज की तलाश में मैंने अपना सब कुछ खो दिया। उस आदमी ने मुझसे कहा। ये बात सुनते ही न जाने क्यों मुझे उस आदमी में इंटरेस्ट बढ़ गया। मैंने उसकी स्टोरी सुननी चाहिए। वो बोला, ज़रूर सुनाऊंगा, हो सकता है मेरी स्टोरी तुम्हारी नॉलेज की प्यास को बुझा सके, हो सकता है तुम छोड़ दो ये नॉलेज का पीछा। मैंने बोला, हो ही नहीं सकता। नॉलेज की तलाश में न जाने कहाँ कहाँ मैं भटका हूँ और अब मेरी किस्मत बन गई है नॉलेज इकट्ठी करना। तो मेरी बहन, मैं तुमसे वादा करता हूँ कि वो आदमी जो भी स्टोरी सुनाएगा मैं उसे एक बुक में चैप्टर्स की तरह लिखूंगा, जो चैप्टर्स नेक्स्ट पेज से शुरू हो रहे हैं। तो हमारी कहानी के नैरेटर को एक आदमी मिला है जो घायल हालत में था, जिसको रेस्क्यू किया है उन्होंने। उस आदमी का नाम था विक्टर Frankenstein, जो नेपल्स में पैदा हुआ, जिनेवा में बड़ा हुआ और अभी ये फिलहाल अपनी कहानी सुना रहा है। ये शुरुआत करता है अपने पेरेंट्स की शादी से। इसकी पेरेंट्स की शादी का भी एक किस्सा है जो इतना ज़रूरी नहीं है, तो उसको स्किप करते हुए चलते हैं। ये बोलता है कि मैं पैदा हुआ, जब पाँच साल का हुआ तो मेरी माँ ने एक ब्यूटीफुल गोरी सी लड़की एलिजाबेथ को गोद ले लिया। एलिजाबेथ अनाथ लड़की थी जिसको मेरी माँ ने गोद ले लिया। मेरी पूरी फैमिली, Frankenstein फैमिली, उस लड़की से प्यार करती थी। मेरे लिए एलिजाबेथ एक बहन से बहुत ज़्यादा बन चुकी थी। मैं उसे बहन नहीं मानता था, मैं उसे कज़न बोलना ही पसंद करता था और वो भी मुझे अपना कज़न मानना ही पसंद करती थी। तो बचपन तो मेरा एक बहुत ही अच्छा और परफेक्ट गुजरा। एलिजाबेथ के साथ मैं पोएट्री पढ़ता था, नेचर की हिडन लॉज को समझने की कोशिशें करता था। एलिजाबेथ के अलावा मेरा एक और दोस्त था, बहुत ही करीबी दोस्त हेनरी, मेरा पढ़ा लिखा स्कूल में बहुत होशियार लड़का था और मेरी तरह उसका भी एक सपना था कि हिस्ट्री में अपना नाम दर्ज करवा के जाए। अब जैसे जैसे मैं बड़ा हो रहा था, मेरा नेचुरल फिलोसॉफी की तरफ इंटरेस्ट जो था वो पागलपन बनता जा रहा था। जितने भी थिंकर्स थे इस फील्ड में मैंने सब पढ़ डाले, सब के सब, जितना पढ़ सकता था। एक दिन मैंने देखा कि एक पेड़ पर बिजली गिरी। उसे देखकर मेरे दिमाग में ये बात आई। अब नेचुरल फिलोसॉफी में पढ़ रहा था तो मेरे दिमाग में एक बात आई कि अभी अभी ये बिजली गिरी इस पेड़ पर, तो साइंस के ये जो लॉ होते हैं ये बियॉन्ड इमेजिनेशन, इंसान की सोच से बहुत परे। मतलब साइंस में कुछ भी हो सकता है, जो इंसान सोच नहीं सकता वो सब हो सकता है। जब साइंस में इतना कुछ है तो मैं नेचुरल फिलोसॉफी क्यों पढ़ रहा हूँ?
मतलब एक डाउट पैदा हो गया मन में। फिर दिमाग में आया कि मुझे फैक्ट बेस्ड स्टडीज़ करनी चाहिए, जैसे मैथमेटिक्स। फिर जब मैं सत्रह साल का हुआ तो ज़िंदगी में एक हादसा हो गया। हादसा भी बड़ा ख़तरनाक था। एलिजाबेथ को एक टाइप का बुखार हो गया, जो बुखार मेरी माँ को पास हुआ और मेरी माँ उस बुखार में गुजर गई। जाती जाती वो कहती गई, उनकी एक आखिरी इच्छा थी कि मेरी एलिजाबेथ से शादी हो जाए। लेकिन अभी भी उनकी डेथ का, मेरी माँ की डेथ का इतना शौक था। मैंने फैसला किया कि मैं एलिजाबेथ, हेनरी, अपने फादर सबको छोड़कर कहीं दूर चला जाऊँगा स्टडी करने के लिए, जर्मनी। और मैं चला गया। वहाँ जाने के बाद मेरी मुलाकात हुई फिलोसफी के एक टीचर से, एक प्रोफेसर से। वो बोले कि अभी तक तुमने जो भी स्टडी की है सब कुछ कंप्लीट वेस्ट ऑफ टाइम था। फिर दूसरे प्रोफेसर से मुलाकात हुई, वाल्डमैन। वो केमिस्ट्री के प्रोफेसर थे। उन्होंने एक लेक्चर दिया पावर पर, और साइंस में सक्सेसफुल भी थे वो, अवार्ड मिले थे उनको। तो मैं इंस्पायर हुआ और मैंने अपनी सारी बात उनको बताई कि अभी अभी मेरी मदर की डेथ हुई है, मेरा एक प्लान है कि क्या हम मरे हुए ऑब्जेक्ट्स को ज़िंदा कर सकते हैं। मतलब ऐसा कुछ करने का मेरा प्लान है, ऐसा कुछ करने की मैं सोच रहा हूँ कि ऑब्जेक्ट्स में हम जान डाल सकें। प्रोफेसर वर्ल्डमैन ने मेरा मजाक नहीं बनाया, बल्कि वो इंस्पायर हुए और मेरे प्लान को सपोर्ट करने के लिए राज़ी भी हो गए। और फिर मैंने अपने काम में ऐसा खुद को झोंका, मैं अपने काम में ऐसा खो गया कि किसी चीज़ का होश नहीं रहा। दो साल तक नेचुरल फिलोसफी को इस तरह से खंगाला कि बाकी सब इग्नोर कर दिया, यहाँ तक कि फैमिली, फ्रेंड्स, एलिजाबेथ भी। दो साल तक होश ही नहीं था कि कहाँ हूँ, क्यों हूँ। और फिर सडनली एक दिन दो साल बाद अचानक मुझे ज़िंदगी का सीक्रेट पता चला कि ये ज़िंदगी आखिर मिलती कैसे है, इंसान ज़िंदा कैसे है। और फिर मैंने फैसला किया कि एक ज़िंदा आदमियों की मैं एक पूरी कम्युनिटी, एक जात बना दूंगा। और कुछ महीने तक मैंने उस क्रीचर को बनाने के लिए सबसे पहले एक सैंपल के लिए क्रीचर बनाने की कोशिशें की। उस क्रीचर को बनाने के लिए काफ़ी टाइम खर्च कर दिया। अकेला काम करता रहता था अपने अपार्टमेंट में एक एनिमेटिंग बॉडी बनाने के लिए, चलती फिरती जीता जागता शरीर बनाने के लिए, ऑब्जेक्ट्स को जिंदा करने के लिए। क्योंकि कहीं ना कहीं मेरी इच्छा थी, मैं चाहता था कि अगर मैंने ऐसा कुछ बना लिया तो वो पूरी रेस, पूरी कम्युनिटी मुझे अपने भगवान की तरह पूजेगी। जैसे आज इंसान अपने बनाने वाले भगवान को पूजते हैं, कुछ टाइम बाद मुझे भी ऐसे पूजा जाएगा। कहीं ना कहीं मेरे दिमाग में ये था। और महीनों की मेहनत के बाद आखिर मैंने एक जिंदा क्रीचर बना लिया। सक्सेसफुल रहा मैं एक जिंदा क्रीचर बनाने में। लेकिन जैसे ही वो क्रीचर जिंदा हुआ, मुझे उससे डर सा लगा। उसको बनाने के बाद मैंने पहली बात क्या सोची, ये क्या बन गया, ये तो मॉन्स्टर बन गया। मैंने क्या बनाना चाहा और ये क्या बन गया, ये तो मॉन्स्टर बन गया। मैं उस रूम से ही भाग गया, सोने की कोशिशें करने लगा, लेकिन मुझे बुरे बुरे मौत के, कब्रों के सपने आने लगे। फिर मैं उठ गया और वापस उस मॉन्स्टर को देखने गया।
लेकिन वो बहुत ही डरावना था। उसकी मौजूदगी मुझे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो रही थी। मैंने अपना घर ही छोड़ दिया, पूरी रात बाहर गुजारी, क्योंकि मेरी हिम्मत ही नहीं हो रही थी मैं अपने अपार्टमेंट में वापस जाऊँ। फिर मैं भटकता भटकता पहुँचा अपने दोस्त हेनरी के पास, जो कि जर्मनी आया हुआ था पढ़ाई करने के लिए। फिर मैं एक बार फिर चेक करने गया उसके साथ में अपने अपार्टमेंट में कि क्या वो मॉन्स्टर अभी भी मेरे अपार्टमेंट में है या नहीं। लेकिन मुझे बड़ी खुशी हुई ये देखकर कि वो वहाँ पर नहीं था, वो कहीं चला गया था। मैंने अपने दोस्त हेनरी को ऊपर बुलवाया। हेनरी जर्मनी पढ़ाई करने आया था, मैंने बताया था। वो ऊपर आया, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पर बहुत बुरी हुई कि मैं अपार्टमेंट में पहुँचते ही बीमार पड़ गया और महीनों तक वहाँ पर मैं बीमार रहा। महीनों तक मुझे पता नहीं मेरी क्रिएशन कहाँ गई। मैं बीमार पड़ा रहा और हेनरी ने उस वक्त मेरी सेवा की। किसी को भी नहीं बताया उसने कि मैं बीमार हूँ। जब मैं ठीक हुआ तो हेनरी ने मुझसे कहा कि कम से कम अपनी फैमिली, अपने फादर को एक लेटर तो लिख सकते हो। और मुझे एलिजाबेथ का लिखा हुआ एक लेटर दिया। मैंने वो लेटर पढ़ा और उसको पढ़ने के बाद मैंने हेनरी को अपने प्रोफेसर से मिलवाया, जिन प्रोफेसर से मैंने जर्मनी आकर दोस्ती की थी। वो लोग मेरी तारीफ़ें करने लगे कि ये बड़ा जीनियस लड़का है ऐसा करके। तो उन्हें सुनकर मैं परेशान सा हो गया। मैंने फैसला किया कि कुछ टाइम के लिए नेचुरल फिलोसफी वगैरह छोड़ूँगा और जाकर मिडल ईस्ट की लैंग्वेजेस सीखूँगा हेनरी के साथ। मेरा सेमेस्टर ख़त्म होते होते मैं हेनरी के साथ जिनेवा वापस जाने का वेट करने लगा। हमने सोचा कि एक बार जर्मनी घूम ली जाए। जर्मनी को ढंग से घूमा क्योंकि हम जा रहे थे। तो हम निकल गए दौरा करने के लिए जर्मनी का, नेचर की ब्यूटी को ऑब्जर्व करने के लिए, जिसे देखकर मेरे अंदर एक जोश सा भर गया। पूरा जर्मनी घूमकर जब हम लोग वापस लौट रहे थे दोनों जने, तो मेरे फादर का एक लेटर मुझे मिला जो बड़ा शॉकिंग था। इसमें लिखा था कि मेरा सबसे छोटा भाई विलियम, वो घर का सबसे चहेता था, उसका किसी ने मर्डर कर दिया है। ये न्यूज़ सुनते ही मेरे तो मानो पैरों के नीचे ज़मीन खिसक गई हो। शॉक हो गया मैं। हम दोनों इमीडिएटली घर की तरफ निकले, लेकिन हमारे पहुंचने से पहले ही टाउन के गेट्स बंद हो गए। मैं उस जगह पर गया जहां पर मेरे भाई का मर्डर हुआ था। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि उसकी किससे दुश्मनी थी, उसका मर्डर कौन कर सकता है। उस जगह को अच्छे से देखने के बाद में रास्ते में लौटते वक्त मैंने एक लाइट सी चमकती हुई देखी, जहां मेरे भाई की डेथ हुई थी वहां पर। वहीं पर मैंने कोई अजीब सी बॉडी की शेप देखी। देखने में कोई मॉन्स्टर जैसा लग रहा था। मुझे ज़्यादा देर नहीं लगी ये बात समझने में कि ये वही मॉन्स्टर है जिसको मैंने बनाया था और इसी ने मेरे भाई को मारा है। मेरे भाई की डेथ के लिए मैं इस मॉन्स्टर को नहीं बल्कि खुद को रिस्पॉन्सिबल मान रहा था कि अगर मैंने इसको ना बनाया होता तो आज मेरा भाई जिंदा होता। अगले दिन जब मैं घर पहुंचा तो घर की नौकरानी जस्टिन, उस पर शक कर लिया गया था कि उसने मेरे भाई का मर्डर किया है। मुझे समझ में नहीं आता कि क्यों घर में कुछ भी होता है तो घर के नौकरों पर सबसे पहले शक जाता है। कहा जा रहा था कि नौकरानी की जेब से पुलिस को एक पोर्ट्रेट मिला था, जो मरने से पहले विलियम वो पोर्ट्रेट बना रहा था, वो पोर्ट्रेट उसकी माँ का था।
मुझे ये सारी नौटंकी देखकर बहुत गुस्सा आया। मैंने गुस्से में अपने घर वालों से कहा कि जस्टिन ने कुछ नहीं किया, लेकिन इसके अलावा मैं कुछ बोल भी नहीं पाया, क्योंकि मैं बता नहीं सकता था अपनी स्टोरी। ये लोग मुझे पागल समझेंगे। लेकिन मैं इतना तो श्योर था कि मर्डर जस्टिन ने नहीं किया, मर्डर उस मॉन्स्टर ने किया है। बल्कि मैंने तो कहा कि मैं अपने भाई का मर्डर खुद हूँ। मेरा दिल कह रहा था कि कन्फेस कर लूँ, लेकिन कैसे? यहाँ बैठे सारे लोग मेरी बात को नॉनसेंस समझेंगे, मानेंगे नहीं, पागल समझेंगे। और जब जस्टिन का ट्रायल हुआ, उस दिन लगभग वो बची गई थी, लेकिन ये साबित नहीं कर सकी कि वो पॉकेट में पोर्ट्रेट कहाँ से आया उसकी जेब में। उसको मौत की सज़ा हो गई। मैंने जाकर कोर्ट के एक मेंबर से बात करने की कोशिश की, लेकिन वो बोला कि जस्टिन ने अपना गुनाह खुद कबूल किया है, हम कुछ नहीं कर सकते इसके आगे। इसके बाद मैं एलिजाबेथ के साथ जेल में गया जस्टिन से मिलने के लिए, उस नौकरानी से मिलने के लिए। पूछा, तुमने जब क्राइम किया ही नहीं तो तुमने कन्फेस क्यों किया? वो बोली, मुझ पर प्रेशर बनाया गया। इस जेल के जेलर्स ने मुझ पर प्रेशर बनाया कि मैं कन्फेस कर लूँ। मुझे उन लोगों के सामने घुटने टेकने पड़े, अब मैं जीना भी नहीं चाहती, मुझे मर जाने दो। अगले दिन जस्टिन को लटका दिया गया और मुझे इतना गिल्टी फील हुआ कि मैं बता नहीं सकता, क्योंकि अब मैं इनडायरेक्टली दो मौतों का जिम्मेदार हो गया, एक तो खुद के भाई का और एक इस नौकरानी का, जस्टिन का। बड़ा बुरा लग रहा था ये देखकर कि मैंने क्या बनाना चाहा और ये क्या बन गया। मेरे इंटेंशंस कम से कम इतने बुरे तो नहीं थे। मैंने इन सब बुरी चीज़ों को भुलाकर अपनी फैमिली के साथ वैकेशंस पर जाने का फैसला किया, क्योंकि मेरे दिमाग में बुरे बुरे सुसाइड के ख्याल आ रहे थे और एक बार के लिए तो ये भी आया कि चलकर उस मॉन्स्टर से बदला लिया जाए। एक दिन तो एलिजाबेथ ने भी मुझसे कह ही दिया कि अब मैं इस दुनिया को पहले जैसा नहीं देखती, क्योंकि किस तरह से मासूम बे-, बेगुनाह लोगों को बेरहमी से मार दिया जाता है यहाँ पर। मुझसे ये सब बर्दाश्त नहीं हो रहा था, इसलिए मैं फ्रांस की ट्रिप पर निकल गया कुछ टाइम सुकून की तलाश में। और वाकई इस ट्रिप के दौरान मुझे कुछ सुकून भी मिला। मुझे बहुत सारे नज़ारे दिखे, लगा जैसे ये ज़िंदगी का बहुत ही अच्छा टाइम मैं बहुत समय बाद गुजार रहा हूँ। लेकिन ये अच्छा टाइम ज़्यादा समय के लिए नहीं था।
तो जो भी मेरे दिमाग में स्ट्रेस था उसको मिटाने के लिए मैं फ्रांस गया घूमने के लिए। फ्रांस में मैं एक माउंटेन पर ऊपर ही ऊपर चढ़ गया। वहाँ जाकर मुझे कुछ अच्छा लगने लगा था, तभी वो मॉन्स्टर मुझे फिर दिखा। मैंने उसे अपना गुस्सा दिखाया और उम्मीद की कि ये खुद ही ख़त्म हो जाए, लेकिन वो मॉन्स्टर मुझे बोला कि मैं तुम्हारा एडम हूँ, तुम्हारा फर्स्ट मैन। वो मॉन्स्टर मुझे बोला कि तुमने मुझे बनाकर छोड़ दिया, इस बात से मैं तुम पर बहुत नाराज़ हूँ, लेकिन फिर भी मैं तुमसे रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ एक बार मेरी स्टोरी सुन लो। वो मॉन्स्टर मुझसे बोल रहा था कि मेरी स्टोरी सुन लो। मैंने सोचा ये तो मेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी है क्योंकि मैंने इसको बनाया है, तो मैं उसके पीछे पीछे चल दिया। एक ग्लेशियर में उसने कोई गुफा बना रखी थी, उस गुफा में गया, वहाँ बैठकर उसकी स्टोरी सुनने लगा। अब वो मुझे अपनी स्टोरी सुनाने लगा। वो बोला कि जब तुमने मुझे बनाकर छोड़ दिया तो मैं तुम्हारे अपार्टमेंट से भाग गया।
मैंने लाइट देखी, अंधेरा भी देखा। मैं बहुत भूखा था, ठंड लग रही थी। आग जैसी किसी गर्म चीज़ की तलाश में यहाँ वहाँ भटकने लगा। लेकिन मैं जहाँ भी जाता था, मेरा हुलिया देखकर लोगों को मुझसे डर सा लगने लगा। तो मैंने फैसला किया कि जितना लोगों से दूर रहा जाए उतना ही बेहतर है। आखिर मुझे भटकते भटकते एक जगह मिल गई जहाँ मैं छुप सकता था। एक कॉटेज की साइड में डार्कनेस थी, वहाँ पर छुपने की जगह मिल गई। वहाँ छुपकर मैं लोगों को देखता था। एक आदमी, एक औरत, एक बूढ़ा, एक बच्चा, जो भी वो डेली की बेसिक एक्टिविटीज़ करते थे, उन सबको ऑब्जर्व करता था। वो एक फैमिली थी जिसको मैं देखता था। वो फैमिली बहुत ही दुखी थी। मुझे समझ में नहीं आया क्यों, क्योंकि उस फैमिली का मालिक ओल्ड था, गरीब था, भूखा था, ब्लाइंड था। तो मुझे भूख तो लगती थी, तो मैं मजबूरी में उनका सारा खाना खा जाता था। मुझे खाना पड़ता था, लेकिन उनके लिए रात में जाकर के लकड़ियाँ रख देता था मैं कॉटेज के बाहर रात के वक्त। बाद में मुझे समझ में आया कि ये लोग जो आवाज़ें निकालते हैं, ये आपस में बातें करते हैं, बातें करने के लिए निकालते हैं, कम्युनिकेट करने के लिए। तो मैं उनकी लैंग्वेज सीखने की कोशिश करने लगा। उस घर के लड़के का नाम था फेलिक्स और लड़की का नाम था अगाथा। उस फैमिली से मुझे काफ़ी कुछ सीखने को मिला। मैंने अपनी चाल ढाल बदल ली, उनके जैसा बनने की कोशिश की, उनके जैसा बोलने की कोशिश की, उनके जैसा रहने की कोशिश की। और एक दिन लोगों के देखे देख मैं एक पानी के पूल में पहुंच गया, लेकिन मुझे देखकर वहां के लोग चिल्ला चिल्ला कर भाग गए। उस वक्त मुझे समझ में आया क्या कि मैं चाहे कितना भी जेंटल बनने की कोशिश कर लूँ, जेंटली बात करने की कोशिश कर लूँ, अच्छी चीज़ें कर लूँ, लेकिन लोग तो मेरी अपीयरेंस देखेंगे। ये दुनिया में लोग अपीयरेंस देखते हैं, क्योंकि मैं दिखता इतना भयानक हूँ, चाहे हो नहीं दिल से। फिर स्प्रिंग का मौसम आते आते मुझमें भी उम्मीद आ गई, अपने फ्यूचर को लेकर, अपने कल को लेकर उम्मीद आ गई। मैं सोसाइटी के लोगों के बारे में ज़्यादा जानने लगा, समझने लगा। मेरी अपनी कोई सोसाइटी नहीं है कि मैं एक मॉन्स्टर हूँ और ऐसे ही बिना किसी दोस्त के, बिना किसी साथी के मरूंगा। मुझे पहले कभी सोसाइटी के इन रूल्स के बारे में पता नहीं चला था। इस चीज़ ने मेरी कंडीशन को और ज़्यादा बदतर कर दिया, और ज़्यादा ख़राब कर दिया। इसके बाद मुझे एक किताब मिली जिसने मेरी ज़िंदगी को ही बदल के रख दिया। काफ़ी कुछ सीखने को मिला उस किताब से। उस किताब का नाम था जॉन मिल्टन की पैराडाइज लॉस्ट। वो एक एपिक पोएम थी जिसमें मैंने गार्डन ऑफ ईडन की सारी कहानी पढ़ी, एडम और ईव की। मैं भी खुद को एडम की तरह मानने लगा, जिसे उसके बनाने वाले ने छोड़ दिया। लेकिन लोगों को पता नहीं क्यों मुझ में सैटन दिखता है। मैं तो खुद को एडम मानता हूं, लोग मुझे सैटन की तरह देखते हैं, क्योंकि एडम को बनाने वाला उससे प्यार तो करता था। मेरा क्रिएटर तो मुझसे डर के भाग गया, मुझे प्यार भी नहीं करता। तुम, मैं जब तुम्हारे अपार्टमेंट से भागा था ना, तो अपने साथ तुम्हारे कुछ जर्नल्स लेके भागा था। कुछ तुमने जो राइटिंग्स लिखी थी, जिसमें मेरी पूरी कहानी लिखी थी, मुझे बनाने की, कैसे कैसे तुमने मुझे बनाया। लेकिन मुझे तुम पर बड़ा गुस्सा आया कि क्यों तुमने मुझे इतना बदसूरत बनाया। ये चीज़ पता है मुझे कब रियलाइज हुई? जब मैं उस फैमिली के पास गया। उस फैमिली को छुपकर जब देखता था, उस फैमिली के पास जाकर बताने की कोशिश की कि मेरी शक्ल सूरत पर मत जाओ। वो बूढ़ा आदमी था, ब्लाइंड था, शायद उम्मीद थी मुझे, शायद वो मुझे समझेगा। लेकिन फैमिली के दूसरे मेंबर्स, उन्होंने मुझ पर हमला कर दिया। मुझे देखकर घर की लड़की बेहोश हो गई। मैं वहां से भाग गया।
उस फैमिली का ऐसा बुरा रिएक्शन देखकर मुझे बहुत बुरा लगा, लेकिन अगला दिन होते होते गुस्सा शांत हो गया। मैंने वापस उसके पास जाने की कोशिश की कि जाऊँ, एक बार जाकर बात करूँ, उम्मीद है कि अब वो मुझसे बात करेंगे। लेकिन जब मैं उस घर के पास पहुँचा ना, देखा उस फैमिली ने तो अपना घर ही बेच दिया। वो लोग जा रहे थे, वो लोग ऐसी जगह नहीं रहना चाहते थे जहाँ पर मॉन्स्टर रहते हों। तो पता नहीं कैसे सोसाइटी के साथ मेरा तालमेल बैठता। सोसाइटी के साथ एक आखिरी लिंक था वो फैमिली मेरा, वो भी खत्म हो गया। मेरा गुस्सा सातवें आसमान पर था। बोलो मुझे क्या करना चाहिए था, मुझे तो बदला चाहिए था। मैंने उनके घर में, उनके कॉटेज में आग लगा दी और जिनेवा के लिए निकल पड़ा तुमसे बदला लेने के लिए। तो वो मॉन्स्टर अपनी कहानी सुना रहा है कि सोसाइटी के साथ जो मेरा आखिरी लिंक था वो भी खत्म हो गया उस फैमिली के साथ ही। मेरा गुस्सा सातवें आसमान पर था क्योंकि मुझे बदला चाहिए था। मैंने उस कॉटेज में आग लगा दी, उस घर में आग लगा दी और जिनेवा के लिए रवाना हो गया क्योंकि मुझे तुमसे बदला चाहिए था। कुछ हफ्तों तक चलते चलते आखिर मैं जिनेवा पहुंचा। वहां भी एक छोटा सा बच्चा था जो मेरी अपीयरेंस को देखकर डर गया। फिर मैंने एक खाली खेत में रात गुजारी। वहां मुझे एक खूबसूरत सी लड़की दिखी जिसकी खूबसूरती को देखकर मेरा गुस्सा और बढ़ गया, क्योंकि मुझसे अब किसी भी टाइप की ब्यूटी बर्दाश्त नहीं हो रही थी। अब तुम मुझे बताओ मैं क्या करूं? इस बीच तुम्हारा भाई भी मर गया मुझसे। तुम मुझे बताओ मुझे क्या करना चाहिए? अगर तुम मेरी जगह होते तो क्या करते? मुझे भी फैमिली चाहिए, मैं अकेला कैसे रहूं? क्या मेरा दिल नहीं करता किसी का साथ हो मेरे साथ में, कोई साथी हो मेरा? तो ये पूरी कहानी थी जो उस मॉन्स्टर ने मुझे सुनाई। उसकी पूरी कहानी सुनी मैंने। बात तो सही है, क्या उसका दिल नहीं करता कि उसकी भी कोई गर्लफ्रेंड हो? लेकिन पता नहीं क्यों मेरा मन नहीं मान रहा था एक ऐसा क्रीचर बनाने के लिए जो पहले ही बनाकर एक बार गलती हो गई है, एक और क्रीचर बनाऊं। ऐसा ही मेरा मन नहीं मान रहा था कि मैं एक और ऐसा क्रीचर बनाऊं। तो वो मॉन्स्टर मुझसे बोला, अब मैं कोई विनाश नहीं करूंगा, मैं कुछ नहीं करूंगा। ये सब इसलिए किया क्योंकि तुम पर मुझे गुस्सा था। अब तो कोई गुस्सा नहीं है। अब मैं तुमसे वादा करता हूं कि तुम मेरे लिए एक फीमेल मॉन्स्टर बनाओ, मैं उसे लेकर साउथ अमेरिका चला जाऊंगा, ह्यूमन से बिल्कुल दूर, कहीं दूर एकदम। मुझे उस मॉन्स्टर पर गुस्सा तो था, बहुत आ रहा था, क्योंकि जब भी मैं उसको देखता था मुझे मेरे भाई की मौत याद आ जाती थी। लेकिन कहीं ना कहीं मन में दया भी आ जाती थी कि मैंने इसको ऐसा बनाया है, मेरी वजह से ये सब झेल रहा है, तो मैं राज़ी हो गया कि ये मेरी जिम्मेदारी है, इसके लिए एक फीमेल मॉन्स्टर बना दूंगा। तो इसने वादा किया ये कहीं दूर चला जाएगा। अभी तक उस मॉन्स्टर के लिए मेरे मन में जो प्रेजुडिस था वो बाहर नहीं आ सका था पूरी तरह से। अब वो मॉन्स्टर तो चला गया, लेकिन मैं यहाँ पर सोचने लगा कि क्या मुझे उसके लिए एक साथी बनाना चाहिए या नहीं। लेकिन इस प्रोजेक्ट को शुरू करने के लिए मुझे इंग्लैंड में कुछ रिसर्च करने के लिए जाना पड़ेगा। मेरे फादर ने मेरी परेशानी भाप ली थी और मुझे कहा कि तुम्हें एलिजाबेथ से अब शादी कर लेनी चाहिए जल्दी से जल्दी, ताकि फैमिली थोड़ी सी बैलेंस हो। लेकिन अभी भी मैं शादी नहीं करना चाहता था क्योंकि मेरे सर पर उस मॉन्स्टर का सौदा झूल रहा था। इंग्लैंड जाने का भी यही रीज़न था कि कुछ टाइम तक शादी से बचा जाए। मैं यहाँ पर शादी से बचने की कोशिशें कर रहा था, इस प्रोजेक्ट पर काम करने की कोशिशें कर रहा था। दूसरी तरफ दिमाग में कहीं ना कहीं ये भी था कि अपने फादर की कोई काम नहीं आ रहा मैं। मैं और हेनरी अक्टूबर में इंग्लैंड पहुँचे। वहाँ पहुँचते ही मैंने अकेला रहना शुरू कर दिया, लोगों से मिलना जुलना बंद कर दिया। जब तक ज़रूरी काम नहीं होता था मेरे प्रोजेक्ट से रिलेटेड, तब तक मैं लोगों से मिलता नहीं था। कोई इन्फॉर्मेशन मिलती तभी मैं बात करता था। वहाँ मेरा दोस्त हेनरी, वो तो नॉलेज इकट्ठी करने में लगा था, जितने लोगों से हो सकता था उतने लोगों से मिल रहा था। फिर हम दोनों स्कॉटलैंड गए। वहाँ मैंने हेनरी को अपने एक दोस्त के पास छोड़ा और इससे आगे का सफ़र मैं अकेले ही करने लगा। मैं पहुँचा एक सुनसान आइलैंड पर, वहाँ पर एक लैब बनाई और अकेले में अपने सीक्रेट प्रोजेक्ट पर काम करने लगा। अब वहाँ काम करते करते मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही थी, लेकिन एक रात सडनली मेरे दिमाग में एक ख्याल आया कि भाई विक्टर, तू ये फीमेल मॉन्स्टर बना तो रहा है, लेकिन ये है तो एक मॉन्स्टर। कल को ये लोग मना कर दे कि ये लोग नहीं जाएँगे, ह्यूमंस के बीच में ही रहेंगे, तो क्या कर लेगा तू बता। और तो और अगर ये दोनों मॉन्स्टर मिलकर साथ में बच्चे पैदा करेंगे तो डेविल्स की एक कम्युनिटी बन जाएगी। क्या करेगा ये, हमसे है भी पावरफुल, कुछ नहीं कर पाएँगे हम लोग। मैं ये सब सोच ही रहा था कि अचानक मेरी नज़र पड़ी उस मॉन्स्टर पर जो खिड़की से अंदर झांक रहा था और मुस्कुरा रहा था अपनी गर्लफ्रेंड को बनता देखकर। ये सीन देखकर एक बार के लिए तो मैं डर गया। ये सारा सीन देखकर मैंने इंसानों की भलाई के लिए जो फीमेल मॉन्स्टर को जितना बनाया था वहीं ख़त्म कर दिया। मुझे नहीं पता था अब वो मॉन्स्टर मेरा क्या हशर करेगा ये सब देखकर। घंटों बाद जब वो मॉन्स्टर मेरी लैब में वापस आया तब उसने मुझे धमकी दी। बोला, आज से तू मेरा दुश्मन है, बदला तो लूंगा तुझसे, तू बस अब देखता जा मैं क्या करता हूँ। शादी होने वाली है ना तेरी, तो तेरी शादी वाली रात वहीं पे आऊँगा। मैंने तो शायद वो मुझे मारने की बात कर रहा है, वो वहाँ से चला गया। मतलब शादी वाली रात अगर ये मुझे मार देगा तो एलिजाबेथ विडो हो जाएगी। अब मुझे हेनरी का एक लेटर मिला, वो पूछ रहा था कि ट्रैवलिंग पर चलें। तो मैंने अपनी लैब का सारा सामान उठाकर जो भी कचरा फैलाया था मैंने, उस सबको समुद्र में फेंक दिया और सुकून मिला कि कम से कम अब ये सामान किसी के हाथ नहीं लगेगा। लेकिन तभी एक बहुत बुरी चीज़ हो गई, एक मर्डर हो गया। जहाँ से मैं अपनी नाव लेकर आ रहा था वहाँ पर लोगों की भीड़ थी। मैं जैसे किनारे पर उतरा तो लोगों ने मुझे घेर लिया। किसी का मर्डर हो गया था, मुझे समझ नहीं आ रहा था किसका। लोकल मैजिस्ट्रेट के पास गया, उनके ऑफिस में जाकर पता चला कि जो मर्डर हुआ है, जिसकी डेड बॉडी है, वो किनारे पर है। किनारे पर उसकी गर्दन पर काले निशान मिले हैं और अकॉर्डिंग टू विटनेसेस वो बोट मेरी जैसी लग रही थी, मेरी बोट की जैसी। मैं बॉडी को देखने गया, डेड बॉडी को पलट कर देखा तो वो डेड बॉडी किसकी थी? मेरे दोस्त हेनरी की, जिसे देखकर एक बार के लिए तो मैं बेहोश होता होता बचा। दो महीनों तक बिस्तर पकड़ लिया, मुझे होश ही नहीं था मैं कहाँ पर हूँ। जब होश आया तो पता चला मैं जेल में हूँ। मुझे मालूम था मैं आज़ाद तो हो ही जाऊँगा बहुत जल्द, और वैसा ही हुआ।
जेल में मेरे फादर भी मुझसे मिलने आए थे। कोर्ट में मेरे खिलाफ कोई भी सबूत साबित नहीं हो सका, इसलिए मुझे तो छोड़ दिया गया, लेकिन मुझे अभी चिंता थी अपनी फैमिली की कि वो मॉन्स्टर अब और ख़तरनाक हो गया है, वो जो करना है वो करेगा। अभी मुझे अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट करना उस मॉन्स्टर से, इसलिए मैं जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी इमीडिएटली मैं जिनेवा के लिए निकल गया। मेरे फादर को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मेरे साथ हो क्या रहा है, चल क्या रहा है, इसलिए मैंने उन्हें सारी बात बताई कि मैंने विलियम, मेड जस्टिन और हेनरी तीनों को मार दिया, गलती से मुझसे वो मर गए। इस बीच मुझे एलिजाबेथ का लेटर मिला, वो मुझसे शादी करना चाहती थी। अब मुझे चिंता इस बात की थी कि मेरी नामौजूदगी में एलिजाबेथ कहीं किसी और से शादी ना कर ले, लेकिन मुझे उस मॉन्स्टर की भी बात याद थी कि शादी वाली रात वो आएगा। तब मैंने फैसला कर लिया, अब या तो वो रहेगा या फिर मैं। इसलिए मैंने एलिजाबेथ को एक लेटर लिखा कि मुझे जल्दी से जल्दी शादी करनी है, क्योंकि एक बड़ा खतरनाक सीक्रेट है जो मुझे शादी के बाद तुम्हें अगले दिन तुम्हें बताना है। ठीक है, अगले ही हफ्ते मेरी और एलिजाबेथ की शादी हो गई। फिर हम हनीमून के लिए इटली निकल गए और अब मुझे मॉन्स्टर के आने का इंतज़ार था। एक डर भी लग रहा था मन में। मैंने पिस्तौल तैयार कर ली। डर इस बात का था कि मॉन्स्टर किसी भी वक्त आ सकता है, मुझ पर हमला कर सकता है। एलिजाबेथ की सेफ्टी के लिए मैंने उसको बेड पर भेज दिया। अब उसकी सेफ्टी के साथ साथ मुझे मेरी सेफ्टी की परवाह करनी थी, लेकिन तभी एलिजाबेथ की चिल्लाने की आवाज़ आई। मैंने जाकर देखा तो एलिजाबेथ की डेड बॉडी पड़ी थी। उसकी डेड बॉडी से जब मैं टकराया तो मैंने देखा कि मॉन्स्टर वो खिड़की से कूदकर भाग रहा था। मैंने उस पर गोली चलाई, लेकिन वो चूक गई। एलिजाबेथ की डेथ की खबर जब मेरे फादर को लगी तो वो दुख में गुजर गए। कुछ महीनों में मेरी पूरी दुनिया बिखर गई। कुछ महीनों के लिए तो मैं पागल सा हो गया। मुझे एक कोठरी में बंद कर दिया गया। जब मुझे होश आया तो सारी स्टोरी मैंने मैजिस्ट्रेट को सुनाई। मैजिस्ट्रेट को वो स्टोरी सुनकर यकीन नहीं हुआ कि ऐसा कुछ हो सकता है। फिर भी उसने कहा कि उस मॉन्स्टर को पकड़ पाना इम्पॉसिबल है। मतलब कैसे घमंडी लोग हैं। मैंने फैसला कर लिया कि उस मॉन्स्टर को मैं खुद ही ढूंढूंगा और बदला लूंगा। ये सब घमंडी लोग हैं जो झूठे घमंड में जीतते हैं। इन्हीं लोगों की सेफ्टी के लिए मैंने दूसरा मॉन्स्टर नहीं बनाया और मैंने हमेशा के लिए जिनेवा छोड़ने का फैसला कर लिया। अब सारे फैमिली मेंबर्स की कब्रों पर जाकर मैंने कसम खाई कि मैं उस मॉन्स्टर को मार दूंगा। तभी मुझे उस मॉन्स्टर के हंसने की आवाज़ आई। फिर मैंने उसे पकड़ने की कोशिश की, लेकिन वो अंधेरे में हवा हो गया। महीनों तक उस मॉन्स्टर का पीछा करते करते आखिर मैं आर्कटिक रीजन में पहुंचा। यहां पर तुम लोगों ने मुझे रेस्क्यू किया। यहां पहुंचकर मेरी ऐसी हालत हो गई और तुम्हारे शिप ने मुझे यहां पर रेस्क्यू किया। तो ये कहानी थी जब विक्टर ने मुझे सुनाई। यहां पर कहानी का नैरेटर बोलता है वाल्टन। तो ये कहानी थी जो विक्टर ने मुझे सुनाई। वाल्टन अपनी बहन को लेटर्स में लिख रहा है। वो जानता है कि वो मरने वाला है और मरते हुए उसकी जुबान पर बस एक ही चीज थी, बदला बदला बदला। कोई और करे ना करे, लेकिन मुझे विक्टर की स्टोरी पर पूरा भरोसा है। इसके बाद सितंबर के महीने में विक्टर गुजर गया।
जहाँ जहाज़ पर उसकी डेड बॉडी पड़ी थी, वहीं पर वो मॉन्स्टर आया, विक्टर की डेड बॉडी पर रोने लगा। मैंने देखा वो सीन अपनी आंखों से। उसने अपने बनाने वाले को मार दिया था। मैंने बड़ी हिम्मत करके उस मॉन्स्टर से कहा कि तुम कितने नीच हो, तुम्हारी वजह से आज ये यहां पर पड़ा है, समझे तुम, सिर्फ तुम्हारी वजह से। मॉन्स्टर गिल्टी था, अपने आप में गिल्टी था कि उसने अपने बनाने वाले को मार दिया। मैंने कहा कि ये तुम्हारी वजह से यहाँ पर पड़ा है, तो मॉन्स्टर के दिमाग पर असर हुआ, उसके पास करने को अब उसकी लाइफ में कोई पर्पज़ नहीं था, इसलिए उसने भी अपनी लाइफ को ख़त्म करने का फैसला कर लिया। और यहीं पर यह स्टोरी ख़त्म होती है दोस्तों। अब इस कहानी में एम्बिशंस की बात की गई है, अति महत्वाकांक्षी होना, ओवर एम्बिशियस होना, कि इंसान का एम्बिशियस होना अच्छा है लेकिन ओवर एम्बिशियस होना खराब है, अंधा नहीं हो जाना चाहिए। I hope आपको ये स्टोरी समझ में आई होगी, पसंद भी आई होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये नोवेल समझ में आई होगी दोस्तों। बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश की है, वीडियो थोड़ी लंबी थी लेकिन इसकी समरी सारी मैंने आपको बताने की कोशिश की है। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।